हाय, मैं हूं फैज़ और आप देख रहे Faiz tech. तो क्या दोस्तों, आपको भी इस तरह की वीडियो बनाना सीखना है? अगर वीडियो को सीखना है तो वीडियो को आखिर तक देखें और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।
तो गाइस पहले हम kinemaster ओपन कर लेंगे। जी, kinemaster ओपन करने के बाद हमें ऐड के ऑप्शन में जाना है और ऐड के ऑप्शन में जाते ही हमें सिक्सटीन रेशियो नाइन का ऑप्शन चूज़ कर लेंगे। जी, चूज़ करने के बाद हमें जाना कहाँ पे है, बैकग्राउंड में। जी हाँ, बैकग्राउंड में जाते ही हम ब्लैक कलर का बैकग्राउंड जो नज़र आ रहा है वो चूज़ कर लेना है। जी हाँ, चूज़ करने के बाद अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, इसका लेंथ को लंबा कर देते हैं। आपका मन, आप जितना भी इसका लेंथ को लंबा कर सकते हैं, तो मैं अपने हिसाब से लेंथ को लंबा कर लिया। अब मैं जाऊंगा देखिए यहाँ पे लेयर पे। जी हाँ, लेयर पे जाके मैं टेक्स्ट का ऑप्शन चूज़ कर लूँगा और यहाँ पे मुझे क्या लिखना है, how to make handwriting video. Okay, तो यहाँ पे आप अपने मन से कुछ भी लिख सकते हैं, आपका जो मन चाहे वो आप लिखिए। मैं आपको यहाँ पे सिर्फ बता रहा हूँ कि आप इस तरह से लिख सकते हैं यहाँ पे।
जी, अगर आपको इस वीडियो को सीखना है अच्छी तरह से तो वीडियो के अंत तक रहे और धैर्य के साथ देखें, क्योंकि सीखना इतना आसान नहीं होता है। लेकिन अगर आप किसी भी चीज़ को अच्छी तरह से सीखना चाहते हैं, उसके पीछे मेहनत करना होगा। बिना मेहनत के आप ये नहीं कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे लिख लिया हूँ। अब मैं इसके साइज को लंबा कर देता हूँ। आप यहाँ पे सेट कर लीजिए आपके अपने हिसाब से कि आप कितना रख सकते हैं, कितना आपको रखना है। तो मैं अपने हिसाब से यहाँ पे रख लेता हूँ और यहाँ पे मैं फ़ॉन्ट अपना यूज़ कर लेता हूँ। याद रखिए कि आप यहाँ पे सिमिलर फ़ॉन्ट ही यूज़ करें। जी हाँ, यहाँ पे मैं देखिए फ़ॉन्ट यूज़ कर लिया हूँ। अब मैं यहाँ से आपको दिखाने वाला हूँ कि नीचे और कैसे ऐड कर सकते हैं टेक्स्ट। तो मैं चलिए फिर से लेयर पे जाऊँगा। जी हाँ, ये आ गया लेयर पे और मैं यहाँ पे टेक्स्ट का ऑप्शन जो है वो मैं चूज़ करने वाला हूँ। जी हाँ, तो अब आप यहाँ पे मैं लिखने वाला हूँ इन kinemaster. तो ये देखिए यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ इन kinemaster. जी हाँ, मैं फिर से दोहरा रहा हूँ कि अगर आपको सीखना है तो इस वीडियो के अंत तक बने रहे और केयरफुली देखिए।
और मैं ऑप्शन में ओके कर दिया। अब मैं इसको भी सेट कर देता हूँ। जी हाँ, सेट कर देता हूँ अपने हिसाब से। जी हाँ, अब आप ऊपर वाले टेक्स्ट में जो फ़ॉन्ट डाले हैं सिमिलर फ़ॉन्ट यहाँ पे रखना है। जी हाँ, सिमिलर फ़ॉन्ट रखिएगा तभी आपका वीडियो अच्छी तरह से बनेगा। जी हाँ, फ़ॉन्ट अब मैं चूज़ कर लिया हूँ। चूज़ करने के बाद मैं यहाँ पे तो जी दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा क्योंकि इस वीडियो को बनाने में मुझे बहुत ही मेहनत लगा है। अगर आप नहीं देखेंगे तो मेरा मेहनत बेकार चला जाएगा। तो मुझे यकीन है आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और अब मैं आगे चलता हूँ। मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कि यहाँ पे आगे क्या करना है। तो अब मैं टेक्स्ट में क्लिक किया। टेक्स्ट में क्लिक करने के बाद मुझे जाना है इन एनिमेशन। जी हाँ, अब इन एनिमेशन में जाके मुझे ऑप्शन से चूज़ करना है वाइप राइट। तो देख सकते हैं आप किस तरह से एक एक लेटर आ रहा है मेरा यहाँ पे। इस वाइप राइट को चूज़ करने के बाद मैं एक बार वीडियो को चला कर देख लूँगा। उससे पहले मैं नीचे वाला लेटर को भी चूज़ कर लेता हूँ वाइप राइट में, ताकि ये भी उसी तरह नज़र आए जिस तरह से ऊपर वाला टेक्स्ट दिख रहा था। तो अब मैं आपको पूरा चला कर दिखा देता हूँ कि किस तरह नज़र आ जाएगा। बट उससे पहले नीचे वाला जो टेक्स्ट है उसको आप उस हिसाब से रख लीजिए कि ताकि ऊपर वाले आने के बाद मेरा नीचे वाला लेटर है वो नज़र आए। तो देखिए किस तरह से ये मेरा वीडियो को प्ले करते हैं और प्ले करने के बाद में नज़र आएगा कि ऊपर वाला चलने के बाद मेरा नीचे वाला भी चलने लगा। तो जी हाँ, इस तरह से आप सेट कर सकते हैं। अब हम यहाँ से पीएनजी सिलेक्ट कर लेते हैं। जी हाँ, आप एक हैंड का पीएनजी सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आप क्या करिएगा, राइट में आपका जो लेटर फर्स्ट है वहाँ का स्टार्टिंग से आप वहाँ पे चूज़ करिएगा इसे, ठीक है। और अपना हैंड पीएनजी हैंड का जो लेंथ है उसे अपना लार्ज कर दीजिएगा। जहाँ तक ब्लैक बैकग्राउंड है वहाँ तक आप इसे रख कर खींच लीजिएगा, ठीक है, ताकि ये हैंड अपना हिसाब से चलते रहे। तो इस तरह से देखिए मैं यहाँ पे रख लिया हूँ। और अब और अब मैं यहाँ पे की का जो ऑप्शन है वो चूज़ कर लूँगा। जी हाँ, चूज़ करने के बाद मैं हैंड को धीरे धीरे ड्रैग करूँगा उसी टेक्स्ट के ऊपर लास्ट लेटर तक, जहाँ आपका ओ है वहाँ तक मैं इसे चूज़ कर लेता हूँ। जी हाँ, अब यहाँ से मैं आप लोगों को पूरा वीडियो एक बार फिर से स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट हो गया है। तो देखिए किस तरह से ये आ रहा है हाथ के साथ। जी हाँ, अब यहाँ पे मैं kinemaster भी आ चुका है। मुझे ऊपर वाले जैसा ही नीचे वाला को करना है, तो मैं फर्स्ट लेटर जो स्टार्ट हुआ है इनका, वहाँ की ऑप्शन को सिलेक्ट करके अब मैं जो पीएनजी है उसे ड्रैग करूँगा आई तक। जी हाँ, इस तरह ड्रैग करके, ड्रैग करने के बाद मैं ओके का ऑप्शन को चूज़ कर लूँगा। अब टेक्स्ट में जाके टेक्स्ट को मैं खींच लूँगा इस तरह से। जी हाँ, और मैं फिर से की के ऑप्शन में जाने के बाद टेक्स्ट के ऊपर मैं खींचना स्टार्ट कर दूंगा। जी हाँ, इस तरह से लास्ट लेटर are तक मैं इसे खींच कर ले आता हूँ ताकि मेरा जो ऊपर वाला वीडियो था सेम टू सेम बने। तो अब मैं आपको फुल वीडियो दिखा रहा हूँ कि इस तरह से देखिए मेरा कैसे हैंड पीएनजी स्टार्ट हो गया चलना। तो इसी तरह से मेरा वीडियो कंप्लीट होता है। और अगर वीडियो मेरा अच्छा लगे तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।